पंद्रा जून दो पहर दो बजे गल्वान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुदूर वीरान इलागा कॉर्पल एहमद बेज को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखें वहाँ और भी है परवतो पर उस दिन फॉची कमांडो अकेले में दुश्मत जैनिकों ने कितने पत्थरों की आठ लेकर फॉची यूनिट पर धवा बोल दिया कबिर बेसकाँ स्कॉर्ट थी का भारतिय श्यात्र गुस्पैडियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थी का दुश्मत उस सामना हुआ लेटेनेंट सिंकी पिट्रूल 3D को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे दूस खलत से गिरे पत्थर और चट्टा और अधेरा चागया छे गंडे बाद जब लेटेनेंट सिंकी आँख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहार से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोड़ाई थी एहमद, धिलो, रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्स में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारती असेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खट नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी, भाईचारे और भारत के लिए फौजी